बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे बहन भाइयों, मेरे बच्चों और बच्चियों। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही यमी यमी से पराठे लेके आई हूँ आलू वाले। तो आलू मैंने उबाल के इसमें नमक, मिर्च और सब्ज़ धनिया, सब्ज़ पुदीना काट के मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा मैंने प्याज डाला है, मुझे अच्छा लगता है उसका जायका। ये देखिए, ये इस तरह से बना हुआ है। इसको अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे ताकि ये पराठे में ये अच्छा लगता है ना, प्याज जो डाला हुआ होता है। ये देखिए, कोई इतने ज़्यादा मसाले, और सूखा धनिया मैंने थोड़ा सा मोटा मोटा कूट के वो भी डाल दिया है। ये देखिए, ये इस तरह से बन गया है। ये देखिए, अब चलते हैं आटे की तरफ। ये देखिए, मैंने पेड़ा ले लिया है। अब बहुत सारे तरीक़ों से बनता है, अगर आप डाल के तो वो भी बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मैं इसको डबल ही बनाऊंगी क्योंकि उसमें ज़रा अच्छा खासा आ जाता है और बच्चे भी शौक़ से खाते हैं। तकरीबन सारे घरों में बनता होगा, बच्चों की बहुत फेवरेट एक किस्म का ये रोटी है, बहुत शौक़ से खाते हैं। ये देखिए, एक मैंने इसको अच्छे तरीके से ऐसे हाथों से करके इसके अंदर फिलिंग करके तो फिर इस बेलने से इसको ज़रा बड़ा कर लेंगे। देखिए चूल्हा, इसी दौरान मैं पेड़े सेट करके रख लेती हूँ। तो देखिए, अब इसमें ये भरेंगे। अच्छा खासा आपने भरना है ताकि पूरी रोटी में ये अच्छे तरीके से फैल जाए। और लोग बहुत सूखे तरीके से बनाते हैं। आपने ये अमेज़ा इसके अंदर भर के तो थोड़ा सा इसके अंदर घी ऐड करना है। पराठे आप हमेशा घी में ही बनाएं तो बहुत अच्छे और लजीज बनते हैं। मैं इसको अपने घी में ही बनाती हूँ। ये देखिए, इसके अंदर मैं थोड़ा सा घी ऐड करूँगी और फिर दूसरी रोटी जो बना के ये इसके ऊपर अच्छे तरीके से डाल के, ये देखिए, इनको इसको चारों तरफ से अच्छी तरह इसको ऐसे करेंगे ये तो ये खुद ही अच्छे तरीके से दोनों चिपक जाते हैं। ये देखिए, इसके ऊपर हल्का सा बेलन फेरूंगी ताकि ये बैलेंस हो जाए और किसी जगह से मोटी पतली ना रहे, एक जैसा बन जाएगा। ये देखिए, ऐसे बस हल्का सा ही आपने फेरना है ताकि ये मोटा पतला ना बने, एक जैसा हो जाए, इसके किनारे भी पतले हो जाएं।
ये देखिए, क्योंकि मेरे पास वीडियो बनाने के लिए टाइम कम होता है तो इसलिए मैं सारी तैयारी पहले करके रखती हूँ, वरना इसमें घंटे दो घंटा तो लग ही जाता है। आलू उबलेंगे, उसका फिर प्याज श्याज धनिया सारा काट के। ये देखिए अब ये तवे के ऊपर जा रही है। ये देखिए ऐसे इसको बिल्कुल हल्की आंच पे बनाना है आपने, ताकि ये क्रिस्पी और अंदर तक ये पक जाएं। आलू तो वैसे पके हुए हैं, लेकिन ये जो रोटी हमने डबल लगाई है ये अच्छे तरीके से अंदर तक पक जाए। देखिए एक तरह से हमारा पक गया, दूसरी तरफ से मैं इसको पका रही हूँ। ऐसे फेरेंगी तवे के ऊपर तो ये चारों तरफ से पक जाता है और बहुत ही अच्छा और नरम नरम सा बनता है। ये देखिए ये हमारा मज़ेदार सा पराठा बन के तैयार है। ये देखिए अंदर तक ये पक चुका है। इसको खोलने की कोशिश करती हूँ। ये देखिए इस तरह से बहुत ही नरम और खस्ता सा बना है। देखिए दोनों तरफ से अच्छे तरीके से ये बन चुका है। तो ये हमारा आलू का पराठा बन के तैयार है। आप देख रहे हैं मेरा channel creative M M. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा।